हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Swati. Welcome back to my channel Swati Choursiya art learn art कभी भी मैं। फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ कि फुल फेस का फीचर्स किस तरह से पोजीशन प्रपोर्शन की जाती है विथ magerment. तो magerment से मैं ये चाहती हूँ कि फ्रेंड्स, जो मैंने गलती की है biginner में, जो पास्ट में मैंने गलतियाँ की हैं वो आप लोग ना करो, क्योंकि आप biginner हो। अगर गाइडेंस सही मिलता है तो हम उस चीज़ को बहुत अच्छे से लर्न कर पाते हैं, बहुत अच्छे से सीख पाते हैं और उसे राइट डायरेक्शन में हम सीख कर रिज़ल्ट ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इसी चीज़ को बताना चाहूँगी कि मैंने भी यही किया था। हम लोग क्या सोचते हैं कि हम आर्ट बना रहे हैं, हम फेस बना रहे हैं तो हम डायरेक्ट बना लेंगे, हम डायरेक्ट बनाने की कोशिश करते हैं, फ्री हैंड बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन फ्री हैंड बनाने में भी हमें magerment बहुत हेल्प करता है। हमें अगर magerment पता है तो हम उस चीज़ को सही जगह पे, पोजीशन पे हम मार्किंग कर पाते हैं, सही डायरेक्शन में, सही पोजीशन पे, सही प्रपोर्शन कर पाते हैं। जब हमारी प्रपोर्शन सही होने लगेंगी magerment के साथ में अगर हम करते हैं तो प्रपोर्शन सही होंगी तो हम फ्री हैंड भी बहुत जल्दी कवर कर पाएंगे, फ्री हैंड भी बहुत जल्दी प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो मेरा रीज़न यही है कि आप लोग फ्री हैंड बनाना अगर चाहते हैं, फ्री हैंड में भी अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो विथ magerment पहले करें। magerment से प्रपोर्शन और पोजीशन को आप अंदाज़ा लगा लें, सही मायने में मेज़र कर लें सही तरीके से, फिर उस पर आप फ्री हैंड की प्रैक्टिस करें तो आप बहुत जल्दी रिज़ल्ट पाएंगे। डेफिनेटली बहुत जल्दी रिज़ल्ट मिलेगा। मैंने भी यही गलती की थी, पर मैंने फिर उसको सुधार लिया। फ्रेंड्स, ये जो फेस का लेंथ होती है, लंबाई होती है, वो मैंने सेवेंटी सेवनटीन सेंटीमीटर ली है और जो चौड़ाई होती है वो मैंने टेन सेंटीमीटर ली है। ये हम बड़ा और छोटा कैसे भी कर सकते हैं, कितना भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, ये हमारे पेपर के स्पेस के अकॉर्डिंग हम चेंज कर सकते हैं, या हमें कितना बड़ा बनाना है, कितना छोटा बनाना है, उसके हिसाब से हम सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, फर्स्ट लाइन होगी आईब्रो की, जो मैंने हाफ पे की है मार्किंग। मैंने सेवनटीन सेंटीमीटर फुल लेंथ लंबाई ली है फेस की, और जो मैंने आईब्रो की लंबाई, आईब्रो वाला जो पार्ट लिया है, जो लाइन ली है, चौड़ाई ली है, वो ली है मैंने, जो मार्किंग की है मैंने, उसको मैंने साढ़े आठ सेंटीमीटर पे लगाया है। एक सेंटीमीटर नीचे मेरी आई लाइन, आई की जो magerment आता है वो आएगा। एक सेंटीमीटर का गैप होगा आईब्रो और आई के बीच में।
जो लेंथ होती है, जो ऊंचाई होती है ना, उसमें हमें एक सेंटीमीटर का गैप लेना होगा। अब आई से नोज़ का जो डिस्टेंस है हमारा, वो हमारा होगा तीन सेंटीमीटर का। दो का भी हो सकता है, ढाई से तीन का नॉर्मली magerment आता है। और जो नोज़ है, नोज़ से लिप की जो लाइन मार्किंग की है मैंने एक सेंटीमीटर का गैप लेकर की है। इसको हम डेढ़ सेंटीमीटर भी ले सकते हैं हमारे फ़ोटोग्राफ्स के या हमारे पेपर के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, हम जितना बड़ा या जितना छोटा करना चाहते हैं। अगर हम बड़ा करना चाहते हैं तो इसे डबल कर सकते हैं, अगर छोटा करना चाहते हैं तो इसे आधा कर सकते हैं। हमारे ऊपर डिपेंड करता है। ये नॉर्मल एक magerment आपको बता रही हूँ समझाने के लिए फ्रेंड्स। इसके बाद हम कम ज़्यादा छोटा बड़ा कैसा भी कर सकते हैं, वो हम पे डिपेंड है। लेकिन अगर आप इसके magerment के अकॉर्डिंग अगर आप चलते हैं, इतना भी प्रैक्टिस करते हैं तो काफ़ी है। इसके बाद आपको खुद समझ में आने लगेगा कि हमें बड़ा कितना करना है और छोटा कितना करना है और किस लेवल पे हमें कितना शेप देना है। और शेप की प्रैक्टिस फ्रेंड्स जितना भी होगा ना, वो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। वो कोई भी हाथ पकड़ के नहीं सिखा सकता, वो आपको प्रैक्टिस करनी होगी। मैंने शेप की प्रैक्टिस कैसे की है नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी, तो ज़रूर देखना मेरा अगला वीडियो जिसमें मैं शेप की प्रैक्टिस किस तरह की है मैंने वो बताऊंगी आप लोगों को। बस इतना है कि मैं जितने भी फीचर्स हैं उसको मैं प्रैक्टिस कैसे करना है वो बता सकती हूँ, लेकिन शेप बनाना, शेप करेक्ट करना वो तो आप लोगों के ही हाथ में, आप लोगों को ही प्रैक्टिस करते करते आएगा। इस चीज़ में कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता फ्रेंड्स। इसको आप ही को डेवलप करना है, आप ही को इम्प्रूव करना होगा। और प्रैक्टिस के बिना तो कुछ भी नहीं होता, ये तो हम जानते ही हैं। प्रैक्टिस तो बहुत ज़रूरी है। देखो फ्रेंड्स, इस इस तरह से फीचर्स सारे सेट हो गए हैं। अब मैं आपको लास्ट में बताती हूँ एंड में वीडियो में कि किस तरह से मैंने फीचर्स कहाँ किस तरह से पोजीशन पे सेट किया है, किस तरह से प्रपोर्शन किया है, वो मैं आपको पूरा बताऊंगी। कितने सेंटीमीटर किस तरह से और क्यों आया, ये सब कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, हमें प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। किसी भी किसी हम आज भी प्रैक्टिस करते हैं और बड़े से बड़ा जो भी होगा ना आर्टिस्ट, वो भी प्रैक्टिस आज भी करता है। ऐसा नहीं है कि हम बहुत अच्छे लेवल पे पहुंच गए तो प्रैक्टिस नहीं करना, प्रैक्टिस करना ही पड़ती है। देखो फ्रेंड्स, मेन जो रिज़ल्ट निकल के आया है फाइनली ये आया है। अब इसे हम अच्छी तरह से शेडिंग कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं, हम जितना चाहें उतना डिटेलिंग कर सकते हैं। पर ये जो बेसिक है वो फेस इस तरह से बनकर आया। अगर हम इस तरह के फेस की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हमें डेफिनेटली फ्री हैंड की भी प्रैक्टिस हो जाएगी।
देखिए, ऊपर जो टॉप हेयर है वहाँ से चिन तक का जो मैंने मार्किंग की है वो सेवनटीन। हम लोग क्या गलती करते हैं, हम सिर्फ हेड से लेते हैं, हेड से चिन तक का मार्किंग करते हैं, हम वहीं से स्टार्ट करते हैं फेस, लेकिन उससे क्या है, फेस का magerment बिगड़ जाता है। और जो चौड़ाई ली है वो टेन सेंटीमीटर के लिए। हमें हेड का और हेयर का भी पार्ट इंक्लूड करना है इसी में, ठीक है। हमारा फेस की जो चौड़ाई होती है, जो magerment होता है वो हमारे पाँच आई के बराबर होता है, फाइव आईज। तो उस हिसाब से जो दोनों आई के बीच की गैप होती है वो टू सेंटीमीटर के लिए वो इक्वल होती है। एक आई के बराबर की दोनों आई के बीच की गैप होती है। एक आई हमने लिए दो सेंटीमीटर की, क्योंकि टेन सेंटीमीटर का हमारा फेस है, फेस की चौड़ाई जो है वो टेन सेंटीमीटर है, तो हमें दो सेंटीमीटर की आईज़ ली है और दोनों आई के बीच का गैप भी एक आई के बराबर के magerment के बराबर ही होगा। आई और आईब्रो के बीच का जो गैप है वो एक सेंटीमीटर का आएगा हमारा। और जो नोज़ का बेस है, जो बेसिकली शेप का जो ड्रॉ करने का जो गैप है वो भी हमारा दो सेंटीमीटर का ही आएगा, आई के बराबर ही आएगा। हमें आई के अकॉर्डिंग ही चलना है पूरे फेस के फीचर्स में। जो शेप लेना है हमें नोज़ का ऊंचाई वाला, जहाँ से शेप कंप्लीट होता है, वो भी हमारा दो सेंटीमीटर, डेढ़ से दो सेंटीमीटर के बराबर ही आएगा। अब आता है फ्रेंड्स लिप्स। लिप्स हमने लिए हैं फोर सेंटीमीटर के। ये क्यों लिए हैं हमने, मैं बताती हूँ। लिप्स जो होते हैं वो दो सेंटीमीटर के गैप में बीच में तो आते ही हैं, लेकिन उसकी जो magerment निकल के आती है वो आई लेंस के सेंटर में से आती है। आई लेंस का सेंटर और लिप्स का कॉर्नर, दोनों आई लेंस के सेंटर और दोनों लिप्स के कॉर्नर इक्वल सेम होते हैं, बराबरी पे आते हैं। तो बीच के दो सेंटीमीटर और जब हमारा दो सेंटीमीटर का गैप लेंस तक जाएगा तो एक सेंटीमीटर और बढ़ जाएगा दोनों साइड से। तो एक एक सेंटीमीटर वो जो बढ़ता है तो हमें फोर सेंटीमीटर का गैप लेना पड़ेगा लिप्स का। ये देखिए, राइट साइड में भी और लेफ़्ट साइड में भी हमें दोनों आई लेंस के बिल्कुल सिमिलर मार्किंग कर ली है लिप्स की कॉर्नर की। ये देखिए, जो मैं लाइन खींच रही हूँ, ये देखिए हमारे लिप्स यहाँ से यहाँ तक आएंगे, इसलिए हमें फोर सेंटीमीटर, क्योंकि दो सेंटीमीटर का तो बीच का हमारा गैप है ही, लेकिन एक एक सेंटीमीटर दोनों आई कॉर्नर से आई लेंस तक का गैप जो है वो बढ़ जाता है, तो हमारे दो सेंटीमीटर और ऐड हो जाते हैं। तो उसमें हमें हो गए चार सेंटीमीटर का टोटल जो स्पेस है वो हमारा लिप्स का हो गया।
ये, ठीक है। इस तरह से हम पूरे फेस की प्रपोर्शन कर सकते हैं, बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। हम लोग घबराते हैं magerment से कि magerment से अगर हम करेंगे तो किस तरह से कर पाएंगे, बहुत झंझट है, बहुत झमेला है, हम परेशान हो जाते हैं, हम उस चीज़ को कभी भी फॉलो नहीं करते। हम फ्री हैंड बनाने की कोशिश करते हैं, पर फ्री हैंड में क्या होता है कि एक आंख ऊपर जा रही है, एक आंख नीचे जा रही है, ठीक है। हेड से हेयर तक का पार्ट हमें डबल या आधा करना है, जितना भी हमारा फेस के अकॉर्डिंग हम जो भी magerment ले रहे हैं।
बस फ्रेंड्स, इसी तरह हम आउटलाइन ड्रॉ करने की प्रैक्टिस कर सकते हैं magerment के साथ। जब हमें आउटलाइन प्रैक्टिस हो जाएगी magerment के साथ तो हम फ्री हैंड की भी प्रैक्टिस इजीली कर पाएंगे। तो बस इसी तरह प्रैक्टिस करते रहिए और अपनी ड्राइंग को इम्प्रूव करते रहिए। मेरा वीडियो एंड होने वाला है, तो मेरे वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताना कि कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना। Okay, bye bye, take care.